अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली जी, क्या हाल है? ठीक ठाक है? अल्लाह ताला आप सबको अपने घरों में खुश आबाद रखे। तो जी माशाल्लाह से मैं हाज़िर हो गई हूँ अपनी प्यारी माँ बहनों के लिए मज़े मज़े का एक vlog लेके। आपने पूरा देखना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना और ज़रा सा भी कहीं आपको पसंद आए तो आपने चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना है। तो जी माशाल्लाह बस घर के काम काज तो चलते ही रहते हैं, लेकिन हम अपने पे बिल्कुल भी तवज्जो नहीं देते। तो आप देख रहे होंगे कि मैंने दही में थोड़ी सी चीनी डाली। हाँ जी, आप इसमें चावल का आटा भी डाल सकते हैं तो या एलोवेरा जेल भी डाल सकते हैं। तो भाई ये आपकी स्किन को नीट एंड क्लीन करेगा। सर्दी और गर्मियों में दोनों में आप ये टोटका इस्तेमाल कर सकती हैं। मैं तो टाइम हो या ना हो हफ्ते में तीन बार लाजमी करती हूँ। यकीन जानिए एक ब्लीच का काम देता है, फेशियल का कोई ज़रूरत नहीं महंगे महंगे प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करने की और पार्लरों में धक्के खाने की। घर में से ये दो चीज़ें निकालें और इस्तेमाल करें। भाई हम घर के काम तो करते ही रहती हैं, लेकिन अपने पे बिल्कुल भी तवज्जो नहीं देती। और फिर क्या होता है कि वो चिड़चिड़ापन, गुस्से में आ जाना कि भाई हमारी ये चीज़ें पूरी नहीं हो रही, वो नहीं हो रही। भाई किचन से निकालें, इस्तेमाल करें, हस्बैंड को बिल्कुल तंग ना करें। वो सुबह के गए रातों को आते हैं और हम मुंह बना के बैठी होती हैं, ना तैयार श्यार होती हैं और ऐसे मासियों की तरह बस घर के काम काम काम, तो कोई फ़ायदा नहीं है। और चिड़चिड़ापन और गुस्से में रहती हैं। वो भी सुबह के निकले रातों को जब घर आते हैं, जब हमें मासियों की हालत में देखते हैं ना, तो बस वो बाहर घर में क्या सुकून करेंगे, हम वो घर से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। इंसान है, ज़ाहिर बात है, हमें अपने को नीट एंड क्लीन करना चाहिए, चिड़चिड़ापन गुस्से में नहीं रहना चाहिए। हम जैसे ही वो घर आते हैं तो उनको डिप्रेशन दे देते हैं कि बच्चों ने यूँ किया, वो चीज़ का मैं, ये चीज़ का मैं ला के दो, फलाना ढिमकाना, इस तरह बात बढ़ जाती है और लड़ाई झगड़े तक पहुँच जाती है। हमें चाहिए कि जितना हम चाहें अपने हस्बैंड को रिलैक्स करें, उनको भाई टेंशन ना दें। और कुछ ऐसी बातें हैं जो हमें उस पर अमल भी करना चाहिए। वजीफ़ा तो मैं आप लोगों को बताऊंगी माशाल्लाह, मैं मैंने भी वो रूटीन में करती हूँ। ये नहीं कि एक दो दिन करें, आप माशाल्लाह से एक वीक करेंगे तो आपको इसके असरात बहुत अच्छे नज़र आएंगे। आपके जो हस्बैंड है आपके काबू में रहेंगे, आपके हाथ में रहेंगे। लेकिन आदतें भी कुछ हमें अपनी अच्छी अपनानी पड़ती हैं वजीफ़े के साथ साथ। मैंने कहा क्यों ना आप लोगों को बताऊँ। देखें माशाल्लाह कितना अच्छा रिज़ल्ट आया है। आपने लाजमी करना है और करके मुझे कमेंट्स में बताना है कि भाई वजीफ़े के साथ साथ आपने जो मेरी छोटी छोटी बातें हैं उसमें अमल भी किया तो आपके जो घर की जो खुशियाँ हैं वो बरकरार रहेंगी, हासिदीन की हसद बुरी नज़र से भी दूर रहेंगे। तो भाई मेरा आज दिल कर रहा था कि तैयार श्यार रोएँ और ज़रा सा हमने बाहर भी कहीं जाना था, किसी से मिलने जाना था, तो मैंने कहा चलें यही मौका है, हस्बैंड की भी छुट्टी है, ज़रा मैं भी फ़्रेश हो जाऊँगी, तैयार हो जाऊँगी। तो वो ज़ाहिर बात है जब मैं तैयार होती हूँ ना ज़रा से भी तो बहुत खुश होते हैं, बहुत अप्रिशिएट करते हैं। तो वो कहते हैं भाई जब देखो तुम ऐसे सादी सूदी रहती हो, कोई मेकअप नहीं, कुछ नहीं, तैयार श्यार नहीं। तो भाई ये एक होता है ना हस्बैंड को काबू करने का तरीका, निकलने का बाहर, अच्छी गपशप भी लग जाती है, आउटिंग भी हो जाती है। तो ये ड्रेस मैंने निकाला था पर्पल कलर का, आप बताइएगा कि ये जो मैंने ड्रेस निकाला है और ये जो कलर है आप लोगों को कैसा लगा है, मेरी चॉइस कैसी है। और घर से छोटा सा थोड़ा सा अपना निकालें मेडि वो काम शाम।
कर कर आके आप फ़ारिग होएँ। और जो भी आपके पास मेकअप का सामान है उसी से आप अच्छा मेकअप भी कर सकती हैं, तैयार श्यार हो सकती हैं। ये नहीं कि बाज़ारों में हम ख्वार होते रहें कि भाई ये मेकअप लेना है वो लेना है, नहीं भाई दो तीन चीज़ें निकालें और तैयार श्यार होएँ, घर से निकलें और एक आपका माइंड भी फ्रेश हो जाता है, आपके हस्बैंड भी खुश हो जाएंगे। तो बस ये छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं जिसको हम सेलिब्रेट करते हैं और आपस में खुश रहते हैं। एक घर का एक माहौल भी अच्छा बन जाता है। घर के काम काज तो चलते ही रहते हैं, लेकिन थोड़ा सा टाइम हमें अपने भी देना चाहिए, अपने हस्बैंड के लिए भी देना चाहिए ताकि एक घर का माहौल अच्छा रहे। तो बस आपने क्या करना है भाई, वो बात तो वो रह गई, लेकिन कुछ ऐसी बातें हैं जिस पे अमल करके हम आपस में हमारा प्यार और इत्तफाक बढ़ेगा, बच्चे भी खुश होंगे। बच्चे भी देखते हैं कि हमारे जो मम्मा बाबा हैं वो कैसे रह रहे हैं, लड़ झगड़ तो नहीं रहे, उन पर भी बुरे असरात पड़ते हैं। तो घर का माहौल औरत के हाथ में आता है। और आप कहेंगे भाई औरत को ही सब कुछ सिखा रहे हैं, मर्द का भी काम है। भाई ताली तो दोनों हाथ से बजती है, लेकिन यह कि मर्द तो ये कि लड़ झगड़ के घर से बाहर निकल जाते हैं, वो फ्रेश हो जाते हैं। रहना तो हमें घर में होता है ना, तो हमें घर का माहौल हमें ही बनाना पड़ता है। तो आपने क्या करना है, डेली रूटीन में ना आपने किसी भी टाइम कोई वक्त की पाबंदी नहीं है, आपने पढ़ना है अव्वल आखिर तीन तीन दफ़ा दुरूद शरीफ, ठीक है, दुरूद पाक आपने पढ़ना है और या वदूदो आपने सौ बार पढ़ना है। आपके क्या लगेंगे, दो से तीन मिनट लगेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट लग जाएंगे। तो आपने पाँच मिनट निकाल के ना या वदूदो पढ़ना है। आप इसको खाने पे फूंक दें, चीनी पे फूंक दें, अपने हस्बैंड को जहन में ला के उन पे फूंक दें, यकीन जाने वो ऐसे हो जाएंगे ना जैसे आपके एक कहते हैं ना दीवाने हो जाएंगे, आपकी हर बात मानेंगे। अब हर बात का मतलब ये नहीं कि आप बुरी बात भी कहें, किसी के बारे में बुरा भला कहें तो वो भी मानेंगे, ऐसा नहीं होगा। भाई कलाम का मकसद ये होता है कि सीधे रास्ते पे चलना और जो थोड़ी बहुत परेशानी है दिल में, कोई किसी के लिए कोई बात है तो वो निकालना। तो माशाल्लाह ये आप लाज़मी वजीफ़ा पढ़ें, डेली रूटीन में पल्लू में बांध लें कि ये वजीफ़ा हमने पढ़ना है, अपने घर का माहौल ठीक करना है। और कुछ ऐसी आदतें हैं जो हमने अपनानी भी हैं अपने घर का माहौल ठीक करने में। ये नहीं कि आप वजीफ़ा पढ़ते रहें और ना भाई और घर के जो काम काज है उसमें मसरूफ़ ने अपने पे बिल्कुल तवज्जो ना दें। हस्बैंड जब सुबह काम पे जाते हैं उन्हें खुशी खुशी भेजें, नाश्ता अच्छा सा बनाएं, गपशप लगाएं, घर का माहौल अच्छा रखें। जब वो घर वापस आएँ तो तैयार श्यार हो के अच्छे साफ़ सुथरे नीट एंड क्लीन कपड़े पहने, हल्की सी लिपस्टिक लगाएं। जब वो आपको देखेंगे ना आके तो थोड़ी बहुत थकावट जो होती है ना वो भी उनकी उतर जाएगी। और ये कि अपने घर का माहौल अच्छा रखें, साफ़ सुथरा रखें, टाइम पे खाना बनाएं, सफाई करें। ये काम तो हमें करने ही करने हैं। अब हम मुंह बनाएं कि ये काम कर रही हैं वो कर रही हैं, हमें थकावट हो रही है, भाई आप जो मर्ज़ी कर लें, काम तो करना ही करना है। अगर मुंह बना के काम करेंगी तो काम में बरकत भी नहीं होगी और घर का भी माहौल ख़राब होगा और रोज़ी रिज़्क़ में भी फ़र्क पड़ता है। वो कहते हैं ना हर वक्त की किच किच लड़ाई से भी घर की रोज़ी में फ़र्क पड़ता है, रोज़ी की जो बरकतें होती हैं वो भी ख़त्म हो जाती है और घर में सुकून भी ख़त्म हो जाता है। तो बस हमें ये चाहिए कि माशाल्लाह पाँच वक्त की नमाज़ पढ़ें, बावज़ू रहें। और ये मैंने आपको बताई थी कि ये तस्बीह भी आपने लाज़मी पढ़नी है। ज़ाहिर बात है जब हस्बैंड को घर में सुकून नहीं मिलेगा तो वो बाहर दोस्तों की तरफ भागेंगे। आपस में एक फ्रेंड बन के रहें, दोस्त दोस्तों की तरह रहें।
हर बात एक दूसरे से शेयर करें, हर बात एक दूसरे को बताएं, अच्छी बातें बताएं, नेगेटिव बातों को छोड़ें, दफ़ा करें। कोई किसी के काम नहीं आता आजकल के ज़माने में। लोग तो यही चाहते हैं कि ये टेंशनों में पड़े रहें, आपस में लड़ते झगड़ते रहें, किसी को खुश ना करें। किसी को भाई लोग जब आपको देखेंगे ना लड़ता हुआ इनका घर माहौल डिस्टर्ब है तो लोग खुश होते हैं, मजाक उड़ाते हैं। किसी को मौका ना दें और आपस में इत्तफ़ाक़ प्यार से रहें। और मैं तो यही चाहती हूँ। और जब ये आते हैं, चाहे मैं कितनी भी परेशान क्यों ना घर को लेकर, कितनी तबीयत क्यों ना ख़राब हो, कुछ हो, तो ये आते साथ ही पहले तो मेरा फेस देखते हैं कि इसके क्या रिएक्शन है। तो मैं जितनी भी मेरी तबीयत ख़राब हो, कुछ भी हो, गर्मी लग रही हो, कुछ भी हो, तो बस ये जैसे मैं हंसती हूँ तो ये भी इनके चेहरे पे भी स्माइल आ जाती है, ये भी खुश हो जाते हैं मुझे देख के। तो बस ये छोटी सी स्माइल देखें माशाल्लाह से आपके हस्बैंड को भी फ्रेश कर देती है, आपकी आपके बच्चे भी खुश रहते हैं। तो किसी सूरत भी अपने घर का माहौल ख़राब ना करें। तो बस ये छोटी सी आप लोगों से गुजारिश थी। मैंने कहा चलें अपनी जो मेरी बहनें मुझे देख रही हैं तो वो वजीफ़ा लाज़मी पढ़ें और जो कुछ बातें जो मैंने आप लोगों को बताई हैं इस पर भी अमल करें। तो माशाल्लाह बस ये देखें, मैंने अपने बेटे के लिए, वो कहते हैं मम्मा मुझे दूध सेवियाँ बना के दें, तो असर का टाइम था, उसको भूख लगती है, इसको ट्यूशन से आते हैं ना तो उनको भूख लगी होती है, कुछ ना कुछ मैं उनको बना के दे देती हूँ। जो दूसरा वाला था वो दही बल्ले ले आया और रोटी ले आया, मम्मा मैंने ये खाना है, तो मैंने कहा चलें आप लोग खा लें। तो फिर मैंने तो अपने बेटे छोटे वाले बेटे को खिला भी दिया, ख़ुद भी खा लिया। बस फिर छोटे मोटे काम जो रात को सोने से पहले के होते हैं ना कि भाई ये इनकी सुबह ये लेके जाते हैं पानी की बॉटल्स, इसको धो धा के मैं फ्रिज में रात को ही लगा लेती हूँ ताकि सुबह जब बच्चे जाएँ तो उनको मुश्किल ना हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा इनको प्यास लगती है। मुल्तान में अभी भी बहुत गर्मी है। बच्चों को ही दे देती हूँ लंच बॉक्स, ये कि कभी लेके जाते हैं कभी नहीं लेके जाते, और कहते हैं मम्मा हमसे नहीं खाया जाता। ज़ाहिर बात है गर्मी हमसे नहीं खाया जा रहा। फिर ये कि रात को थोड़ी बहुत चीज़ ले ली, थोड़े से पैसे दे दिए, ये इनकी रूटीन बन गई। लेकिन माशाल्लाह आगे मौसम अच्छा हो जाएगा, फिर लंच बॉक्स भी लेके जाएंगे और घर में भी आके अच्छा अच्छा खाएंगे। घर में भी आते हैं बच्चे तो इनसे खाना नहीं खाया जाता, भूख नहीं लग रही होती, तो कुछ ना कुछ मैं स्लाइस कभी इनको बना दिए, कभी सैंडविच बना दिए, कभी सेवियाँ दूध वाली बना दी, फ्रूट काट के दे दिया। माँ का तो यही काम है। हस्बैंड आते हैं उनके लिए शिकंजी बना दी, ठंडी ठंडी उनको दे दी। और बस ये बेटा मेरी बोतलें लगा रहा था फ्रिज में। तो बस आपको ज़रा सा भी मेरा ये vlog पसंद आए तो प्लीज़ आपने अच्छे प्यारे प्यारे कमेंट्स करने, मेरी हौसला अफजाई करनी है। ये आपकी तरफ से हमें प्यार होता है, गिफ्ट होता है और एक प्यारा सा इनाम होता है, ताकि ऐसे अच्छे अच्छे मज़ेदार व्लॉग्स मैं आप लोगों के लिए लेती लेकर आऊँ। इससे मुझ पर भी अच्छा अच्छा असर पड़ता है, मेरे देखने वालों पे भी अच्छा असर पड़ता है। इजाज़त चाहती हूँ, ओके जी।